सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वाली हॉरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भूलें रात के साड़े बारा बज रहे थे कुलापूर में धाराशियू जाने वाली सेनियर कॉलेज के जात्रों की बस जंगल के रास्ते से गुजर रही थी ट्रिप खत्म करके वे वापस दाराशिवा आ रहे थे दिन भर मौज मस्ती करने की वज़े से सवी छात्रे ठक कर सो गए थे दर्वाजे के सीट के पास विकास सर और सुशिल सर खराटे ले रहे थे बस ड्राइवर विज़े मामा भी नीन में बस चला रहे थे उनके बगल वाली सीट पर प्यून पांडू मामा बैटे हुए थे कि तभी बस के सामने जंगले स्वोरों का जून आया विज़े मामा ने बस जंगल में रोग दी कुछ देर में जब रास्ता खाली हुआ तो बस फिर से चलने लगी कुछी देर में विकास सर के पीछे ही दूसरी सीट पर बैठा शाम नीन से जाग गया शाम की उम्रे 21 साल थी पढ़ाई में बहुत तेज था लेकिन हमेशा अकेला रहने वाला ना किसी से बनती थी ना ही उसका कोई दोस्ट था वो दूसरी सीट पर अकेला बैठा हुआ था सर टॉलेट जाना है सर ने आधी आँखे खोल कर खिलकी से बाहर देखा बस अभी भी जंगल में ही थी थोड़ी देर बैठ जाओ जब जंगल खत्म होगा तब मुझे उठा दो मैं बस रोक दूँगा वे बोले और फिर आँखे बंद कर सो गए शाम बस की खिड़की से बाहर देखने लगा और जंगल खत्म होने का इंतजार करने लगा कुछी देर में जंगल खत्म हुआ और बस विरान जगा पर आ गई उसने विकास सर को जगा दिया और उन्होंने ड्राइवर से बस को रोकने के लिए कहा जैसे ही बस रुकी विकास सर बोले किसी को टॉलेट होना है तो अभी उतर जाओ वरना बस सिदे धराशिव जाकर ही रुकेगी आवाद सुनकर पिछली सीट पर बैठा श्रीकांत नीन से जाग गया विकास सर टॉर्च लेकर पहले बस से बाहर उतर गया उनके पीछे पीछे श्याम और श्रीकांत भी उतरे और वो दोनों अलग-अलग जाड़ी की पीछे टॉयलेट करने गये श्याम टॉयलेट करके वापस आया लेकिन श्रीकांत अभी भी नहीं आया था कि तभी श्रीकांत जोर से चिलाया उसकी आवाद सुनकर विकास सर और श्याम उसकी और भागे लेकिन तभी श्रीकांत जाड़ी से बाहर आया क्या हुआ? क्यों चिलाये थे? कुछ नहीं सर, चपल से होकर काटा पैर में चुबा उसकी आवाद सुनकर ड्राइवर और प्यून भी नीचे उतरे थे वो सब बस में वापस चड़ने ही वाले थे कि तभी एक बाइक बस के सामने आकर रुख गई अरे भाई साब, यहां के नहीं हो क्या आप? क्या आपको पता नहीं कि इस रास्ते पर लोगों को हमेशा चकवा लगता है? बाइक चलाने वाला बोला, चकवा नाम सुनकर विकास सर बोले हाँ पता है पता है, हम बस निकली रहे हैं और वो सब बस में बैठ कर रहे सर, वो आदमी किस चकवा के बारे में बात कर रहा था? पि उनने अगले सीट से ही मुड़कर विकास सर से पूछा हिंदी में चकवा मतलब चलावा चलावा मतलब भूत कहते हैं, जो लोग रात में सफर करते हुए मरते हैं उनकी आत्मा चलावा बन जाती है चलावा रात को सफर करते हुए यात्रियों को पकड़ लेता है और उन्हें अपने गंतव या स्थल तक पहुँचने ही नहीं देता वो बस उन्हें उसी जगा पर घुमाते रहता है कितना भी भाग लो या फिर गाड़ी तेज भगाओ आप उसी जगा पर आ पहुँच जाओगे जहां आपको चलावा ने पकड़ लिया था या फिर वो लोग रास्ते से भटक जाएंगे और उस जगा पहुँच जाएंगे जहां पर चलावा उन्हें ले जाना चाहता है विकास सर ने बताया इसके बाद ड्राइवर बोला और या त्री रात भर उसी जगा पर बार बार घुमते हैं वो तब तक रास्ता भटकते हैं जब तक सूरज ना होगे जैसे ही सूरज उकता है उनकी ताकत कम हो जाती है मेरे कुछ ड्राइवर दोस्त है उनको भी छलावे ने पकड़ लिया था कहते हैं छलावा बस उनी यात्रियों को पकड़ता है जो ठके हुए होते हैं क्योंकि उन पर हावी होना बहुत आसान होता है न फिर तो छलावा बहुत ही खतरनाक है प्यून गवराते हुए बोला अरे कुछ खतरनाक वतरनाक नहीं है यह सब अंदव श्वास है ड्राइवर जब ठक जाता है तो रात में उसे रास्ता समझना मुश्किल हो जाता है इसलिए उसे भ्रहम हो जाते हैं और वो रास्ता भटकता है इसे ही अंपड लोगों ने भूत यानि चकवा या चलावा का नाम दिया है विकास सर बोले यह सभी बाते हैं श्याम और श्रेकान सुन रहे थे नहीं सर चलावे होते हैं और कुछ चलावे तो जान लिवा भी होते हैं मेरे दादा जी को चलावे ने इतना परिशान किया था कि मरते मरते बचे थे रात को जितने भी एक्सिडेंट होते हैं उनमें से कुछ ना कुछ एक्सिडेंट चलावे के कारण ही होते हैं वो रात के बेरहम शिकार होते हैं यात्रियों की थकान और डर ही उनकी ताकत होती है शिकारियों की तरह ही वे यात्रियों को डराते हैं भगाते हैं और उनकी जान लेकर उनका शिकार करते हैं हमें बस इतना पता चलता है कि कार एक्सिनेंट में उनकी मौत हो गई है लेकिन मौत का कारण चलावाई ही होता है सर। शाम ने डरावनी आवाज में कहा। सर इस पुछ मत सुनो। इसकी बुआ राइटर है। उन्हें से सुनी होंगी ये बाते। और राइटर लोगों का तो कामी होता है बाते बनाना। उसी से तो उनका घर चलता है। पिछली सीट पर बैठे श्रिकांत ने कहा। श्रिकांत चुपो जाओ और सो जाओ। उन्होंने डाटते हुए कहा। और उसके बाद सभी लोगों ने आखे बंद कर ली और सो गए। कुछ समय भी था। शाम अभी भी जाग रहा था और खिड़की से बाहर देख रहा था। बस किसी जंगल के बीचों बीच से गुजर रही थी कि तभी उसने देखा कि रास्ते के किनारे एक बंद पड़ी चाई की टपरी है। लेकिन ये चाई की टपरी तो मैंने पीचे भी पहले वाले जंगल में देखी थी। वो मन ही मन बोला और खिड़की के बाहर देखने लगा। तब उसे पता चला कि वो तो वही जंगल है जो विरान जगह से पहले आया था। वो भागते हुए ड्राइफर के पास गया। विजे मामा नीन में बस चला रहे थे। बीच बीच में आखें जवका रहे थे। विजे मामा बस कौन से जंगल में है। होगी किसी जंगल में। रास्ते में जंगल कम है क्या। नहीं मामा, हम वापस उसी जंगल में पहुँच गए हैं, जहां पर बस के सामने जंगली सुर आ गए थे। नहीं बेटा, तुम्हें कुछ तो गलत फैमी हो रही है, वो जंगल तो कब का पीछे छुट गए है न। उनकी बहस सुनकर विकास सर नीन से जाग गए, क्या हुआ श्याम, सर हमें छलावा लग चुका है, उसने हमें पकड़ लिया है, क्यूंकि बस वापस उसी जंगल में आई है, जहां से पहले गुजरी थी, लेकिन विकास सर भी ड्राइवर की तरह उस पर विश्वास नहीं कर सर, अगर आपको मेरी बात पर यकिन नहीं हो रहा है, तो बाहर देखो, अभी कुछ देर रास्ते के किनारे एक ट्रक दिखाई देगा, जो एक्सिडेंट में पल्टी हो चुका है, और कुछी देर में रास्ते के किनारे सभी को पल्टी हुई ट्रक दिखाई थी, यह देख कर सभी की आँखे फटी की फटी रह गई थी विकास सर की तो बत्ती ही गोल हो गई थी श्रिकान पिछले सीट से आ गया चुका था सब के चहरे का रंग उड़ गया था बस अभी भी रास्ते पर चल रही थी कि तभी वो फिर से वापस वही जंगल में पहुंच गई वो सभी जान गये कि उन्हें छलावा ने पकड़ लिया है ड्रावर कोई दूसरा रास्ता मिलता है या नहीं ये देख रहा था लेकिन फिर भी बस वापस उसी जंगल में आ जाती थी ऐसा लग रहा था कि मानो पूरी दुनिया में बस वही एक रास्ता है जो घुम भेर कर उसी क्यों ना हम सुबह होने का इंतिजार करते हुए उसी विरान जगा फर रुख जाए ड्रावर बस चलाते हुए बोला लेकिन शायद मैंने सुना है कि छलावे में रुकना ठीक बात नहीं है नहीं सर मेरी बुआ ने बताया था कि अगर सेफ जगा मिल जाए तो रुकने में क छुट जाएंगे फिर वह चलावा हमें नहीं पकड़ सकता इन सभी की बाते सुनकर सोय हुए सुशिल सर जाग गए अरे क्या हुआ आल गया क्या मेरा बुर्गाओ सुशिल सर उबासी लेते हुए बोले तभी सभी ने उन्हें गटी हुई गटना बता दी यह सुनकर सुश पर लिखा था बुर्गाओं में आपका स्वागत है यह दिख सुशिल सर जोर से चिला है यह तो मेरा गाओं है लेकिन हम यहां इतने जल्दी कैसे पहुँचे हमें तो कोलापूर से निकले मुश्किल से दो घंटे हो गया है और मेरा गाओं कोलापूर से 6-7 घंटे की दू जाना चाहिए और सुशिल सर के घर से ज्यादा सुरक्षित किसका घर हो सकता है लेकिन सर चलावी में एक जगा पर रुकना खत्रे से खाली नहीं है और चलावा खुद में ही खत्रा है वह खुद में सुरक्षित जगा कैसे रख सकता है तुझे मेरे से ज्यादा पता है क्य बच्पन से मैं भूतों के बारे में सुनते और पढ़ते आया हूँ तो तैरा, विजय मामा, बस सुशिल सर के घर के तरफ ले चलो सुशिल सर ने ड्राइवर को अपने घर का रास्ता दिखाया लेकिन तभी उन्हें उनके गली में लोगों की भीड दिखाई दी बस आगे नहीं जा सकती थी इसलिए उन्होंने बस दूर ही खड़ी कर दी भीड में खड़े लोग जोर जोर से रो रहे थे और भीड का रोख सुशिल सर के घर की तरफ ही था भीड के रोने की आवाद सुनकर वे सभी लोग डर गये सुशिल सर बस से उत्रे और भीड में गुस गए उनके पीछे पीछे सभी भीड में गुस गए वो सभी भीड को चीरते हुए सुशिल सर के घर के सामने जा पहुँचे और आगे का नजारा देख उनकी रूह काँप उठी क्योंकि जमी पर खून से लगपत चार لाशे पड़ी हुई थी और वो लाशे थी सुशिल सर के बीवी बच्चे की और उनके माता पिता की उन सभी की किसी धारदार हथियार से गला काटकर हत्या कर दी गई थी खुद के परिवार की लाशें देख कर सुशिल सर का दिल जहम गया और वो रो पड़े किस ने मारा उन्हों ने रोते हुए एक आंक वाले बुढ़े आदमे से पूछा आज त्म्हारे बीवी ने चाकु से त्म्हारे बच्चे का और तुम्हारे माता पिता का गला चीर कर उन्हें मार डाला और फिर खुद का गला काट कर खुद खुशी कर ली क्या लेकिन क्यों उसने ऐसा क्यों किया अरे तुम नहीं उसे ऐसा करने पर मजबूर किया होगा वरना वो तो बहुत ही समझदार और नेक दिल इंसान थी क्या शादी के इतने सालों बाद भी मैंने उसे कभी रुलाया नहीं है और आप मुझ पर इल्जाम लगा रहे है तुम नहीं उसे ऐसा करने पर मजबूर किया है ये लो चाकू और अपनी जान दे कर अपने गुना का प्राश्यत कर लो पैसे भी तुम अकेले इस दुनिया में जी कर क्या करोगे खुद की जान दे दो परना उनकी आत्मा को कभी शांती नहीं मिलेगी नजाने सुशिल सर को क्या हुआ वो उस आदमी के बातों में आ गये ऐसा लग रहा था कि वो उसकी बातों से वश में आ गये थे उन्होंने वो चाकू अपने हाथ में लिया और रोते हुए बुले हाँ, हाँ, मैं प्राश्यत करूँगा मैं अपनी जान दूँगा वैसे पास खड़े ड्राइवर ने उन्हें रोका अरे सर, ये आप क्या कर रहे हो ये सब छलावा है आपका परिवार नहीं है आपका परिवार घर पर सुरक्षित है तभी एक आँख वाला आदमी बोला एई, तुने अगर एक लब्स भी आगे कहा तो तुम्हें पकड़ कर गाओं के बीचो बीच्छूली पर चड़वा देंगे ये सुनकर, ड्राइवर डर गया और चुप बैठ गया सुशल सर ने जमीन पर बैठ कर चापो की धार अपने गले पर रखी सर, एसा मत करिए ये सब कुछ छलावा है इसके चंगुल में मत फसिये सर लेकिन फिर भी सर होश में नहीं आ रहे थे इसलिए प्यून ने गुस्से में आकर उनको चाटा मारा तब जाकर वो होश में आ गये और उन्होंने चापो नीचे प्रेंग दिया ये देख एक आँखवला आदमी गुस्सा हो गया बाईयो इन लोगों को भीड से बाहर निकाल दो इन्हें हम बात में देखेंगे पहले इस सुशील के बच्चे को पकड़ लो ये सुनकर भीड में खड़े लोगों ने सभी को भीड से बाहर कर दिया श्रीकांत विकास सर पियून और ड्राइवर भीड के अंदर गुसने की कोशिस कर रहे थे लेकिन अंदर गुसनी पा रहे थे सुशील सर के हाथ पहर बांद कर उन्हें जमीन पर बिठाया गया सुशील सर अपने जान की बेख मांग रहे थे मुझे कोई बचाओ विकास सर पांडु मामा मुझे प्लीज बचाओ मुझे बचाओ वो चिला रहे थे कि तभी एक आख वाले आदमी ने चाकु से सुशील सर का गला काटा और उनका सर दर से अलग कर दिया उसने उनका सर हाथ में पकड़ा और भीड के बाहर हवा में फेक दिया वो सीधे श्रिकांत और श्याम के सामने आगिरा वो दोनों चीखे तभी एक आख वाला आदमी बोला भायो इन शेहरी लोगों ने सुशील को बचाने की जुर्रत की है उन्हें भी पकड़ कर उनका गला काट दो वैसे भीड में खड़े लोग इन सब लोगों की तरफ मुड़े वो गुस्ते से इन की तरफ देख रहे थे तब ही उन्हें बस के हौन की आवाज आई जल्दी से भागो, जल्दी करो कुछी दूर बस में बैठे ड्राइवर मामा चिला है उनकी आवाज सुनते ही शाम, श्रिकांत, विकास सर और प्यून बस के तरफ भागे भील उनका पीछा कर रही थी ये सबी लोग जैसे तैसे बस में चड़ गए गावालों ने बस पर पत्राव किया बस के कांच तूटकर बच्चों के शरीर में उसके तुकड़े गुज गये लेकिन उसमें से कोई भी नेंद से जागा नहीं था क्यूंकि वो सब ज़लावे के प्रभाव से मोहित होकर सो गए थे शाम, विकास, सर और शरीकांद के शरीर में भी कांच के तुकड़े गुज गए थे कुछ लोग बस के सामने खड़े होकर रोड से बस को तोड़ रहे थे कि तभी ड्राइवर ने उन पर बस चड़ा दी और बस वहां से चल पड़ी जैसे तैसे बस गाउं से बाहर आ गई हर कोई अपने शरीर से कांच के तुकड़े निकालने में लगा हुआ था शरीकांद अपने हाथ में घुसा कांच का तुकड़ा निकाल रहा था कि तभी पियून वहां पर आया भती जे, रुक, मैं निकालता हूँ वो बोला, क्योंकि शरीकांद उनकी बहन का बेड़ा था बस फिर से वापस जंगल में आ गई थी ना जाने कब वो चलावा उन्हें अपने गिरब से छोड़ने वाला था सुशिल सर की अभी-भी मौत हो चुकी थी हर कोई गवराया हुआ था शाम, अब बताओ हम क्या करें अरे इससे क्या पूछना है इसकी वज़े से हाज सुशिल सर की जान चली गई है और हम सब मरते मरते बचे हैं चुप हो जाओ, हमने उन्हें बचाने की कोशिस की लेकिन मैं खुद अपने भाउना को रोक नहीं सके और इसलिए मारे गए इसमें मेरी कोई खलती नहीं है शाम सफाई देते हुए बोला लेकिन अब हम क्या करें हमें बस सुबह होने का इंतजार करना होगा और बिना कहीं रुके बस चलाते रहना होगा अरे लेकिन बस में इतना डीजल भी नहीं है कि सुबह होने तक चले अगर बस का डीजल सुबह से पहले खत्म हो गया तो हम इस चलावे का शिकार हो जाएंगे ये भी है ये चलावा तो मेरे सोच से ज्यादा ताकतवर निकला आजब मुश्या है शायदी अमाबस चलावा है बुआ कहती थी कि चलावे के बहुत से प्रकार है जिससे सबसे खतरना का माबस चलावा होता है ये सिर्फ और सिर्फ अमाबस की राज शिकार करने के लिए बाहर निकलता है इसे अकेले दो या तीन लोगों की शिकार करना पसंद नहीं है जहाँ पर यात्री बहुत सारी संख्या में होते हैं बस उन्ही पर ये छलावा हावी हो जाता है वो सबसे पहले सबसे ज़्यादा कमजोर और सफर में ठके हुए इंसान को ढूंडता है उन्हें डर दिखाता है और जब उसकी डर से मौत हो जाती है तो उसके शरील पर कबजा करता है और बाकी यात्रियों के बीच में रहकर उन्हें गुम रहा करता है उन्ही छलावे में बस गुमता रहता है गुमता रहता है और जब सभी यात्री ठक जाते हैं तो उनका शिकार करता है और मेरे हिसाब से हम जिस छलावे के चंगुल में फसे हैं वो वो अमाबस छलावा ही है और वो अभी हमारे पीच में ही है श्याम दरावनी आवाज में बोला यह सुनकर सभी के होश उड़ गए थे वो सब तो ठीक है लेकिन अब हम इस छलावे से बाहर कैसे निकले ड्रावर ने पूछा इस पर श्याम ने कहा अब किवल एक ही उपाय है लेकिन इसमें खून बहने के चांसस है हाँ क्या है वो उपाय शलावा अभी भी हमारे बीच किसी मृत शरीर पर कब्जा करके बैठा है हमें उसे डोड़ना होगा और उसे मारना होगा क्योंकि उसकी आत्मा मृत शरीर से ज्यादा मजबूती से चिपकी नहीं होती जैसा ही हम उसको मारेंगे उसकी आत्मा मृत शरीर छोड़ देगी और फिर वो किसी मृत शरीर में घुज नहीं सकेगी क्योंकि एक अमाबस चलावा, एक राच सिर्प एक ही मृत शरीर पर कबज़ा कर सकता है लेकिन, हमेसी ये चलावा है कौन? वो पीछे सोय हुए स्टूडेन्ट के शरीर में नहीं है क्योंकि वो होश में नहीं है वो हम पाजों मेंसे एक है क्या? लेकिन हम सब तो जिन्दा है नहीं, हम मेंसे एक पहले ही मर चुका है उसे चलावे ने मार डाला है और उसके शरीर पर कबजा कर लिया है कबजे के बाद मेरे शरीर बिलकुल एक जिन्दा आदमी लगता है क्योंकि चलावा अपने ताकत से जिन्दा इन्सान की नकल करता है लेकिन वो है कौन? वैसे श्याम गंभेर हो गया और उसने शरीकांत की और देखा बस अभी भी जंगल के रास्ते चल रही थी ड्राइवर बस चलाते चलाते पीछे वो रही बाचित सुन रहा था क्योंकि उसे पता था कि अगर बस रुकी तो चलावा उसे निगल जाएगा बस में सननाटा जाया हुआ था हर कोई श्याम के मूँ से चलावे का नाम सुनना जाता था कि तभी श्याम बोला कि तुम कुछ भी बोलोगे और हम सुनते रहेंगे मेरा विश्वास करो सब श्याम थी चलावा है जब ये विरान जगा पर जाड़ी की पीछे गया था तब मैंने इसे किसी साय की और घूरते हुए देखा था जब मैं देखने के लिए आगे बढ़ा तब ही मेरी चपल में कांटा चूबने की वज़े से मेरी चीक निकल गई और वो साया वहां से गायव हो गया शाहिद तब ही उसने श्रिकान को पकड़ा होगा और उसके शरीर पर कब्जा किया होगा सर जल्दी से इसे मार डालो वरना ये भाग जाएगा ये सुनकर सभी के खोश उड़ गए लेकिन उसकी बात में कुछ तो वज़न था ए श्याम जबान सम्हाल कर बात कर भतीजा है ये मेरा अगर इसको किसी ने हाथ भी लगाया तो मार डालूँगा हाँ पियोन गुस्से में बोला अरे शक की सुई तो इस श्याम पर भी है ये भी तो जाड़ी के पीछे गया था और दिखाई नहीं दे रहा था उपर से ये विकास हम दोनों की नजर से दूर था शायद इसे ही चलावे ने बस के नीचे खिंच किया और वही माल डाला तो ये दोनों क्यों नहीं हो सकते चलावा पियून ने कहा अरे मैं जिन्दा हूँ मैं चलावा नहीं हो सकता शाम ने कहा और ये शाम हमारी कबसे मदद कर रहा है ये चलावा होता तो हमारी मदद क्यों करता अब बचे तुम, तुम तो ड्राइवर के बाजू में ही थे, इसलिए ये श्रिकांत ही छलावा है विकास सर जोर से बोले अरे सर, इस पे उनको छोड़ो, अब सीट के नीचे से रोड निकालो, और उस छलावे का सर फोल कर मार डालो ड्राइवर बस चलाते हुए बोला, ये सुनकर, श्रिकांत डर के मारे पे उनके पीछे चिप गया विकास सर ने सीट के नीचे से लोहे की रोड निकाली, पे उनने उन्हें रोकने की कोशिस की लेकिन विकास सर ने उन्हें धक्का मारा और रोड श्रिकांत के सर पर मारी लेकिन श्रिकांत वहां से हट गया और नीचे गिर गया वो रोड से दूसरा हमला करते कि तभी पूर्ण ने पीछे से रोड पकड़ी और विकास सर के हाथों से रौट फीच कर उन्हें खिड़की परदा केल दिया और उनके सर में रौट दे मारा विकास सर हाथों से सेर पकड़ कर वहीं तड़पते रह गए उनके सर से खून निकल रहा था और कुछी देर में उन्होंने अपना दम तोड़ दिया ये देख शाम चल लाया विजे मामा जल्दी से पीछे आये इन दोनों ने विकास सर को मार डाला ये सुनकर ड्राइवर ने बस बीच जंगल में रोग दी और वो पीछे भागते हुए आया उसने प्यून के हाथों से रौट छीना और उसे धक्का दे दिया तुम नहीं सुनोगे इसलिए पहले मुझे तुमे ही मारना होगा ड्राइवर गुस्दे में प्यून से बोला और वो प्यून के सर पर रौट से हमला करता कि इससे पहले ही प्यून ने काच का नुकिला टुकड़ा तोड़कर ड्राइवर के पेट में गौंग दिया ड्राइवर जोर से चलनाया और नीचे गिर गया कि तभी बस के बाहर से भीर की आवाज सुनाई देने लगी रास्ते के बीचो बीच बस लगाई है इन्होंने लोग गुस्ते से चिलाने लगे बाग निकलो बस दिलो अंदर क्यों छुपकर बैटे हो अरे क्या हुआ भाईयो आप ऐसा क्यों कह रहे हो प्यून चीक चीक कर उनसे पूछ रहा था लेकिन कोई भी उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा था तभी श्याम श्रिकांद से बोला ये लोग सिर्फ चलावा है हम जंगल में रुके हुए हैं इसलिए हम मुसीबत में पड़ चुके हैं विकास सर और ड्राइवर दोनों मर चुके हैं फिर भी हम चलावे से बाहर नहीं निकले इसका मतलब चलावा अभी भी हमारी बीच में है और वो चलावा तुम्हारा मामा है ये सुनकर श्रिकांद की आँखे फटी की फटी रह गई नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता अरे ऐसा ही है श्रिकांद तुमने देखा कि किस तरह से तुम्हारे मामा ने विकास सर और ड्राइवर की जान ली वो उन्हें सर्फ गायल भी तो कर सकता था लेकिन नहीं उसने उनकी जान ली अब तो अपने मामा प्रेम से बाहर आओ श्रीकांद और देखो उस आदमे को वो तुम्हारा मामा नहीं छलावा है यह सुनकर श्रीकांद सोच में पढ़ गया श्रीकांद लोग अभी बस के काच तोड़कर अंदर आ जाएंगे और हमारी जान ले लेंगे इससे पहले हमें यहां से निकलना होगा मैं बस को यहां से निकालता हूँ और तुम्हें चलावे को पीछे बुलाकर इस काच के टुकड़े से घोप दो चलावा मर जाएगा और हमारी जान बच जाएगी श्याम बोला और ड्राइविंग सीट की तरफ निकल पड़ा लेकिन तुम्हें ड्राइविंग आती है क्या अरे मेरे मामा की ट्रैवल एजनसी है इसलिए मैं बस पहले ही चलाना जानता हूँ उसने कहा और ड्राइविंग सीट पर जा बैठा उसने बस चालू की और बस जलाने लगा प्यून पीछे श्याम के पास जा पहुँचा श्याम बहुत ही मन लगा कर बस को भगा रहा था कि तभी उसे प्यून की चीक सुनाई दी उसने मिरल में देखा तो प्यून गले में हाथ लगा के नीचे गिर गया श्याम के हाथ में खून से जना काँच का टुकड़ा था उसने अपने ही मामा को गला काट कर मार डाला था श्याम के पास आया शाम ये बस उड़ दी मैंने चलावे को माँ डाला ये सुनकर शाम जोर-जोर से असने लगा और उसकी आँखे लाल हो गई और वो डरावनी आवाज में बोला लेकिन चलावा तो मैं हूँ ये सुनकर श्रिकांत के तो होशे उड़ गए अरे चौक क्यों रहे हो मैं ही छलावा हूँ जंगल में जब बस के आगे सुरो का जुन्ड आया था तभी मैं बस में घुस गया था मैंने बस में सबसे कमजोर और ठका हुआ यात्री चुना ये श्याम ठकान के कारण गहरी नींद में सो गया था मैंने इसे जगाया और मेरा असली रूप दिखाया मेरा डरावना रूप देखकर ये उसी वक्त सीने पर हाथ लगाते हुए मर गया मैंने तुरंट इसके शरीर पर कबजा कर लिया तभी मैंने जाना कि पिछली सीट पर बैठा एक लड़का मतलब कि तू कहानी सुना कर डरा दिया क्योंकि डर ही मेरा सबसे बड़ा हथियार है मैंने जान बूज कर तुम सब को गुमराह किया और सुशील सर के गाउं ले गया और तुम्हें छलाव में रुखने के लिए मजबूर किया और सुशील सर की जान ली मैंने ही विकास सर तुम्हारे मामा का खून करवाया ऐसा कहकर वो हसने लगा यही मेरा खेल यानी की शिकार थी तुने अपने ही मामा की जान ली उस मामा की जिसने तुम्हें बचाने के लिए अपने जान पर खेल कर दो आदमियों की जान ली अब तुम्हारा जी कर क्या फाइदा ये सुनकर श्रिकांद के आँखों में आसु आ गया उसे अपने गलती का एसास हो गया श्रिकांद आओ बैठ जाओ इस ड्राइविंग सीट पे और ठोक दो इसे किसी पेड़ पे लेले खुद की आ इन सभी आतियों की जान चलावा श्रिकांद के आँखों में देख कर बोला शायद अन लाल आखों का जादो श्रिकांद पे हो रहा था वो चलावे की बातों में आ गया था जैसे सुशिल सरा गये थे और खुद की जान लेने के लिए तैयार हो गए थे शाहिद श्रीकांत को अपने किये का पच्टावा हो रहा था और वो छलावे की बात मानने वाला था कि तभी श्रीकांत ने अपने आसु पूझे और वो जोर से चिलाया मामा! चलावे को पीछे पैरो की आठ सुनाई लिए और उसमें मुढ़कर देखा कि तभी प्यून में लोहे का रोट चलावे की सर पे दे मारा और उसका सर पर चार-पांच बार हमला कर उसका सर कुचल दिया तुम्हें क्या लगा? खेल के बल तुम ही खेल सकते हो? जैसे सुशिल सर की जान गई तुमने मुझ पर ही छलावा होने का इल्जाम लगाया और मेरे मामा विकास सर और ड्राइवर के बीच आग लगा दी और बात में तुमने मुझे ही मेरे मामा को मारने के लिए कहा और हद तो तब हो गई जब तुमने कहा कि तुम्हारे मामा की ट्रैवल एजनसी है जबकि श्याम का मामा तो हमारे कॉलेज के बाहर गोल गपे का ठिला लगाता है श्रिकांत ने अपने मामा के हाथ उसे लोहे की रौड ली और छलावे से बोला अब तुम चैन से शिकार करने के लिए अगले अमावस की रात का इंतिजार करो क्योंकि आज तुम खुद शिकार हो गए हो और ऐसा कहकर उसने एक रौड का वार उसके कुछले सर पे कर दिया और उसके शरील से छलावा काले धुएं के रूप में बाहर निकला और बस के बाहर निकल गया और जैसे ही चलावा बस से बाहर निकल गया सभी स्टूडेंट्स नीन से बाहर आ गए अज पहली बाहर कोई अमावस चलावा किसी यात्री से हारा हुआ था बस के उपर हवा में उरता हुआ चलावा दर्द से तड़पने लगा और चिलाते हुए हवा में दिखागे वो छलावे को अपनी योनी से मुक्ति मिल गई क्योंकि ये स्रिष्टी का नियम है कि जब भी कोई छलावा इंसान से हारता है उसका अंध हो जाता है और उसे मुक्ति मिल जाती है आधी रात का समय था एक गाड़ी हवा से बाते करती लोनावला की गुमावदार सडकों पर दोड़ी चली जा रही थी गाड़ी के अंदर तेज म्यूजिक चल रहा था और अंदर बैठे चारों नोजवानों अक्षे, रवी, आईशा और आदी ने अपने हाथ में एक एक कोल्डरिंग की बोतल पकड़ी हुई थी जिसमें उन्होंने शराब मिला रखी थी शराब के नसे में जूमते हुए अचानक ही अक्षे ने गाड़ी में ब्रेक लगने के कारण चारों को एक जोरदार जटका लगा और जैसे शराब का नसा एक जटके में चूर हो गया घबराते हुए रवी, आदी और आईशा गाड़ी से बाहर निकला है क्या हुआ अक्षे, इतनी जोर से ब्रेक क्यों लगा दिया, सब ठीक तो है ना लगता है डिक की खुली रह गई है, जा दी, तू चिक कर गया कुछ नहीं हुआ बे, बस वैसे ही मज़े ले रहा था, इसका बर्डे है, इसे परिशान करना तो बनता है न तुम्हें अगर ज्यादा मस्ती सुझ रही है तो हटो मैं ड्राइव करती हूँ, गाइस, मुझे लगता है अक्षे पीकर आउट हो चुका है ए आईशा, चुप करके बैठना पीछे, बुला ना तुझे मजा कर रहा था आदी आजाना यार, कुछ नहीं है डिक्की में, बैठ जल दी आशा के बुलाने पर आदी भी आकर अपनी सीट पर बैठ जाता है और अक्षे वापिस से गाड़ी स्टार्ट कर देता है यार, सौकी स्पीट में भागती गाड़ी में तुने ब्रेक लगा दिया अगर गाड़ी पहार से नीचे गिर जाती तो अभी इन वादियों में भूत बनकर घुमते हैं अपन लोग आए यार, प्लीज, ऐसा करो, किसी लोज़ पर गाड़ी रोग दो हम लोग सुबा निकलेंगे अब तेरी क्या प्रॉब्लम है? तुम लोग समझ नहीं रहे हो यार तुम सब को चड़ गई है अपने होश में नहीं हो तुम लोग इस तरह लॉंग ग्राइब पर जाना सही नहीं है और तुम लोग अभी इस हाईवे के बारे में ज्यादा कुछ जानते भी नहीं हो यार तेरा ही बड़े मनाने जा रहे हैं तु सारा मज़ा मत खराब कर अच्छा बता क्या प्रॉब्लम है इस हाईवे में? यार मैंने बोला ना ये रास्ता सही नहीं है यहां के लोकल्स का कहना है कि आगे पहाड़ी पर अक्सर रात में एक्सिडेंट होते हैं ये रुपने वाली आदी के लाख रिक्वेश्ट करने पर भी अक्सर ने फिर से गाड़ी का गेर बढ़ा रहा रहा और एक बार फिर से उनकी गाड़ी हवा से बागी दे आदी की बाते भूल कर रात के तकरिबन दो बज गये थे पीछे की सीट पर बैठे बैठे रवी अब जबकिया लेने लगा था तब ही एक बार फिर से अक्सर ने जोरदार बेक लगा दिया तो गाड़ी जाकर सड़क किनारे लगे पूर से जाटक रहा अक्सर तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या ये क्या मजाक लगा रखा है बार बार अब तुम चुप चाप ड्राइविंग सीट से उत्रो नहीं तो अच्छा नहीं होगा अरे यार कोई मजाक नहीं है मेरी गाड़ी के सामने अभी अभी ना जाने कहां से एक लड़की आ गई थी अच्छा तो अब कहा गई वो लड़की मुझे तो यहां कोई लड़की नजर नहीं आ रहे मेरा यखिन करो आईशा गाड़ी के सामने एक लड़की थी उसे देखकर ही मैंने ब्रेक लगाया तो गाड़ी डिस्बैलन्स होकर इस पेड़ से जाटक रही ट्रस्ट मी मैं कोई मजाट नहीं कर रहा रात के दो बज रहे हैं इतनी रात कोई सुनसान सडक पर कोई लड़की क्यों घुमेगी और अगर तुम्हारी बात मांग भी ले कि यहां कोई लड़की थी तो अब वो लड़की कहा है आदी तुम तो अक्षे के साथ ही बैठे थे ना तुम है कोई लड़की दिखाई दी मुझे तो कोई लड़की दिखाई नहीं दी पता नहीं अक्षे क्या कह रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है यार लड़की अचारक कहां गायब हो गई समझ लो हमारा एक्सिडेंट होते होते बचा है अभी आदी आईशा और अक्षे गाड़ी से नीचे उतर कर बाते कर रहे थे और अभी सब कुछ अंसुना करके चैन की नीन सो रहा था इसी देखो अभी गाड़ी खाई में गिर जाती तो ये सोते सोते कुमकरन उपर पहुंच जाता इसलिए बोलती हूँ लिमिट में पिया करो अब तू सही कह रही है शायद मुझे चड़ गई है मैं पीछे बैठता हूँ अब तू ड्राइव कर ले ना बाबा ना अब तो मेरी आखे नीन से भरी हो रही है तुही चला गाड़ी लेकिन अब ध्यान से चला ना अक्षय एक बार फिर से ड्राइविंग सीट पर बैठ गया और आईशा पीछे बैठ कर जबकिया लेने लगी कुछ तेर बाद यार आदी मुझे ऐसा लग रहा है हम बार बार उसी रास्ते पर आ रहा है है सब गोल गोल गुम रहा है यहाँ वही पेड वही पहाड मुझे सच में चड़ गई है क्या यार तु एक बार लोकेशन चेक करना भाई पहाड एक जैसे ही होते हैं इसमें क्या अलग होगा आदी अपना मुबाइल निकालता है लेकिन मुबाइल में कोई नेटवर्क ही नहीं आ रहा था यार मेरे फोन में नेटवर्क ही नहीं है तब ही अक्षय को गाड़ी की लाइट्स में सामने एक आदी बासी पहनावे वाली लड़की दिखाई देती है लगता है मुझे फिर से वैम हो रहा है अगर अब मैंने ब्रेक लगाया तो ये सब मिलकर मुझे ही पहार से नीचे फैक देंगे अक्षय लड़की की और गाड़ी बढ़ाने लगता है अरे तुझे दिखाई नहीं दे रहा सामने कोई लड़की है उसे गाड़ी से उड़ाई देगा क्या आदी की बात सुनकर अक्षय लड़की से कुछ दूरी पर ही गाड़ी रोग देता है अक्षा है अचानक ये लड़की कहां से आटप की चुप चाप गाड़ी आगे बढ़ा मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है बाहर मत निकलना अरे यार बहुत गवराई होई लग रही है और राद भी हो रही है देखने तो देख क्या बात है मैं बोल रहा हूँ ना ये रास्ता सही नहीं है यार यहाँ पर अक्सर लोगों को चलावा लग जाता है तो फिर शुरू हो गया तब ही वो लड़की दोड़ते हुए उनके गाड़ी के पास आ जाती है मुझे भूलन पूर तक छोड़ दो साहिब आपकी बड़ी महरबानी होगी क्या बात है डरी हुई क्यों लग रही हो साहिब वो लोग बेरे पीछे लगे हैं आप बस जल्दी से यहाँ से चलो नहीं तो कुछ भी हो सकता है लड़की की बात सुनकर अक्षय गारी का दर्वाजा खोल देता है और लड़की आकर आईशा के बगल में बैठ जाती है आपका बहुत बहुत शुक्रिया साहिब आस तो मैं बाल बाल बजी हूँ आपको पता नहीं है साहिब इतनी रात गए इधर निकलना सही नहीं है यहां रात गए अपने शिकार की तलाश में चलावा घुमता है कहते हैं जिसके उपर चलावा की नजर पढ़ जाए फिर वो नजर बान देता है उसके बाद आप वही देखोगे जो वो आपको दिखाएगा लेकिन तुम भाग क्यों रही थी कौन था तुम्हारे पीछे साहिब मैं चलावा के पकड़ में आ गई थी बड़ी मुश्किल से अपनी जान बजा कर भागी हूँ लड़की अभी अपनी कहाने सुना ही रही थी कि सामने से कुछ लोग मशाल लेकर सड़क के बीचो बीच खड़े हो जाते हैं अरे ये लोग ऐसे सड़क घेर कर क्यों खड़े हो गया हैं कौन है ये लोग ओ शिट हॉन बजा जल्दी इन लोगों पर हॉन का कोई असर नहीं पड़ रहा है यार एक टक घुरे जा रहे हैं और अपनी जगह से टस से मस तक नहीं हो रहे हैं मुझे तो बहुत गुस्ते में लग रहे हैं क्या करूँ पतली से सड़क है अगर ये सामने से नहीं हटे तो गाड़ी रोकनी बड़ेगी गाड़ी रोकते ही कई इन्हों ने हमपर हमला कर दिया तो साहब ये आदमी नहीं है आप बस गाड़ी मत रोकना अगर इन्होंने हमें पकड़ लिया, तो अच्छा नहीं होगा, हमेंसे कोई नहीं बचेगा क्या मतलब है तुम्हारा, मैं उन पर गाड़ी चड़ा दूँ, नहीं नहीं, ये मुझसे नहीं हो पाएगा अक्षय की गाड़ी दिरे दिरे उस भीड के नस्दीक पहुँच रही थी, भीड में खड़े लोगों के हाथों में, जलती हुई मशाल और लाठी डंडे दिखाई पर रहे थे, इसके साथ ही उनके चेहरे पर गुस्ता भी साब साब दिखा जा सकता था, जैसे ही गाड़ी उ तोड़ जाती है, अरे यार, ये लड़की कौन है, और ये कहां आ गए हम लोग, यार आईशा, हम अपनी आखों से चलावा देखकर आ रहे हैं, बस, लास मोमेंट पर अक्षय ने इस रोड पर गाड़ी गुमा ली, नहीं तो पता नहीं आज क्या होता, मुझे तो अभी त ये देख, सामने बोट पर लिखा है, लोनावला साथ किलो मीटर, लो, हम तो बस एक घंटे में लोनावला पहुँचने वाले हैं, लेकिन लोनावला पहुचने में तो आठ घंटे लगते हैं न, इतनी जल्दी हम लोग लोनावला कैसे पहुँच सकते हैं, आखिर ये कौन नया रास्ता मिल जाता है और अब तुम कह रहे हो लोनावला बस 60 किलोमेटर बचा है I can't believe it कुछ तो गडबड हो रही हमारे साथ क्या यार आईशा तू तो मज़े से नीन में जपकिया ले रही थी ना अगर तुने वो मशाल और हत्यार वाले लोग देखे होते तो तुझे यकीन हो जाता अक्षे ने जो उस मोमेंट पर किया वो सही किया कुछ अनियूज्वल नहीं है मैं अक्षे को गलत नहीं बता रही हूं लेकिन मुझे यकीन नहीं है कि ये रास्ता सही है आईशा आदी और अक्षे के बीच बहस चल रही थी कि उन्हें सड़क के किनारे एक द्धाबा निकाई देता है चलो इस ढाबे पर उतर कर पता करते हैं कि ये रास्ता कहां जाता है नहीं नहीं साहिब मैं गाड़ी से नीचे नहीं उतरूंगी आप लोग जाए मैं यहीं ठीक हूं मुझे बहुत डर लग रहा है मुझे भी लगता है कि हमें यह आपर नहीं चाहिए जहां तक मुझे पता है इस पहाडी रास्ते पर कोई ढबा नहीं है फिर ये ढबा अचानक कहां से आ गया अरे यार चलो ना तुम लोग हर काम बिगारते क्यों रहते हो कुछ खाने को मिल जाए तो ले लेंगे फ्रिश भी हो लेंगे यह रभी तो उठी नहीं रह है इसके लिए भी कुछ पैक करा लेंगे आदी और अक्षय के कहीं बार समझाने पर भी आईशा और वो लड़की गाड़ी से उतरने के लिए तयार नहीं हुई इसलिए वो दोनों ही ढावे के अंदर पहुँच जाते हैं वहाँ पहुचकर अक्षय सिगरेट सुलगा लेत अक्षय के कहीं बार आवास लगाने पर एक रहस्य महिसा दिखने वाला आदमी अंदर से बाहर आता है कुछ खाने के लिए है अक्षय की बात सुनकर वह आदमी एक प्लिट में दाल चावल निकाल कर उसकी और बढ़ा दीता है छी ये कैसा खाना है इसमें तो किड़े रें खाओ चुपचाब हम भी कई दिनों से भूख हैं अब तुम आ गए हो अब हमारी भूख भी मिट जाएगी उस आदमी की रहस्य महीं बाते सुनकर अक्षय बहुत गवरा जाता है अक्षय उस आदमी को धक्का देकर वहां से भागते हुए गाड़ी की तरफ आ जाता है पहुच चुका है चल चुका है तुम्हे अब तुम मैंसे कोई नहीं बचेगा इतना कहकर वो आदमी वहां से गाय हो जाता है अक्षय वरादी हाँते हुए वापिस गाड़ी में आकर बैठ जाते हैं गाड़ी में बैठ आदी हम अभी भी छलाओंगे है और उस आदमी ने अभी हमसे कहा कि वह हम तक पहुच कर हमें चल चुका है इसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि छलाओंगा हम में से ही कोई एक हो क्या वकवास कर रहा है क्या नहीं कहानिया बना रहा प्तु अरे तु तू तो पूरे रास्टे सो रहा था न तुझे नहीं पता हमारे साथ क्या-क्या हुआ है तू चुप रहे ये डावा भी एक छलावा ही था कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या सच्छे क्या भ्रहम एक मिनट रवी इतनी बार गाड़ी रुकी इतना शोरगुल हुआ तेरी नील कैसे नहीं डूटी तू रवी ही है न कहीं ऐसा तो नहीं की यही छलावा हो सोचो गाईस पूरे रास्ते इसने हमसे कोई बात नहीं की है तुम लोग पागल हो गए हो क्या मुझे तो लगता है ये लड़की ही छलावा है आधी रात को सड़कों पर लड़किया नहीं फ्रेद घुनती है मेरी मानो तो इसे पहाड से नीचे धकेल कर छुटकार अपाओ इससे देखना उसके बाद सब सही हो जाएगा पागल मत बनो मैं एक इनोसिंट लड़की को ऐसे कुछ भी करने नहीं दूगा मुझे तो लगता है साहिब ये आधी सरी छलावा है ये ही हमें ढाबे में ले जाने के लिए पीछे पड़े थे ये सब इनकी ही चाल है अरे बस करो तुम सब के सब ये क्या तमाशा शुरू कर दिया तुम चुप करो अब मैं अभी मरना नहीं चाहती सबसे पहले तो मैं इस लड़की का काम तमाम करूँगी मुझे भी लगता है कि ये लड़की ही गड़बर आशा अपने बगल में बैठी हो साधिवासी लड़की का गला दबाने लगती है आशा को उस लड़की का गला दबाते देखकर अक्षय गाडी रोग देता है और उसे बचाने की कोशिस करने लगता है इस लड़की के लिए मैं अपने दोस्तों की जान खत्रे में नहीं पढ़ने दूँगा तब ही रवी गाडी में रखे लोहे की रॉड उठाकर उस लड़की के सर पे दे मारता है लड़की को मारने के बाद वे लोग उसकी बाड़ी को गाड़ी से नीचे उतार रहे होते है कि तभी दूसरे और से कुछ गाओं वाले मशा लेकर उनकी और दोड़ते दिखाई पड़ते है ये तो वही लोग है ना जिसे ये लड़की चलावा बोल रही थी इसका मतलब चलावा अभी भी हमारे आसपास ही है जल्दी चलो यहां से वे चारो घवरा कर फिर से गाड़ी में बैठ जाते है देखो सुबह होने में बस एक ही घंटा बागी है हमारे बीच जो भी चलावा है वो अगले एक घंटे में हम सब को अपने साथ ले जाएगा हमें उसके बारे में पता लगा कर उसे खत्म करना होगा नहीं तो हम में से कोई नहीं बचेगा काम डाउन यह जो कुछ भी है इसने हमारी सोचने के शक्ति को खत्म कर दी है हम लोग एक भ्रहम में हैं क्या सच है क्या जोट कुछ भी समझ नहीं आ रहा है वो हमें इमोशनली ब्रेक कर रहा है ताकि हम पर काभू कर सके तु अपना प्रवचन अपने पास रख मैं तुम तीनों को ही खत्मी कर दूँगा तो छलावा के बचने का कोई चांस भी नहीं रहेगा तु मुझे भी मार देगा रवी तु तो मुझे प्यार करता था ना इससे पहले कि रवी आईशा को मारता है आईशा अपने गले में पहने हुए सकाप से रवी का गला घोटने लगती है तु ही है वो राक्षस तुझे ही खत्म कर देती हूँ सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी आईशा और रवी के पीच होती हाथा पाई को देखकर अक्षए अचानक से अपनी सीट के पास रखी बेर की बोतल के आधी के सर पर देह मालता है उस फूटी हुई बोतल से ही अक्ष्य आदी के उपर एक के बाद एक कहीं सारी वार कर देता है अक्षय के आदी पर हमला कर देने से अचानक ही आदी का चहरा बदलने लगता है और वो एक खौपनाक चहरे वाले प्रेट में बदल दे लगता है आदी का चहरा बिलकुल काला हो गया था और उसके बदन पर कपड़े भी पुराने और फटे दिखाई दे रहे थे पिछले काफी देर से मैं आज रात की सारी घटनाओं की कडिया आपस में जोडने की कुशिस कर रहा था तुझे पहले ही पता था कि हम तेरा बद्डे मनाने लोनामला जा रहे है घर से तो तो खुशी-खुशी हमारे साथ आ गया था लेकिन जैसे ही ये पहाड़ी हाइवे स्टार्ट हुआ तुझ अजीर सा वेवार करने लगा पहले तुने कहीं बार मुझे योटन लेने को कहा जबकि तु जानता था उस रोड पर आगे 10 किलोमेटर तक कोई योटन नहीं है उसके बाद उस लड़की को लिप्ट देने से मना करना अचानक से छलावे की कहानी सुनाने लगना जबकि तु तु तो इन बातों को कभी मानता ही नहीं है वो गाहों की लड़की ठीक कह रही थी तु ही मुझे जान बूज कर उस ड्यावे में ले गया था लेकिन मैं वहां से बचकर किसी तरह निकलाया मेरे सिगरेट के लिए पूछने पर तुने मेरा हाथ जब जटका वो मुझे बहुत अजीब लगा था और सबसे ज़रूरी बात रवी तो पूरे रास्ते गाड़ी से उत्रा ही नहीं था इसलिए जब आईशा रवी को मारने लगी तो मैंने तेरी तरफ नजर गुमा कर देखा तु अपनी सीट पर बैठा बड़े अराम से मुस्कुरा रहा था कोई दोस्त अपने दोस्त को ऐसी हालत में देखकर हस नहीं सकता मैं समझ गया कि छलावा तुही है और कोई नहीं मूर्ख हो तुम सब मैंने तुम्हे समझने के लिए कितने मौकर दी है लेकिन तुम मूर्ख के मूर्ख ही रहे मैंने तुम्हे बताया था छलावा जो चाहेगा तुम बस वही देखोगे मैंने तुम लोगों की नजर और दिमाग को बांध रखा था गहों के लोग इस लड़की को नहीं मुझे पकड़ने के लिए तुम्हारा पीछा कर रहे थे इसलिए मैंने तुम से कहा कि गाड़ी मत रोकना मैंने तुम्हें वो ढावा दिखाया ताकि तुम सब वहां नीचे उतर जाओ और मैं अपना शिकार कर लूँ लेकिन ये आईशा बहुत चालाख है इसने गाड़ी से उतरने से मना कर दिया था इसलिए मैं वहां शिकार करने से चूक गया बस कुछ देर की बात और थी इस रवी के मरते ही तुम दोनों एक दूसरे की जान के दुश्मन बन जाते और एक दूसरे को मार डालते है और मेरी जीत हो जाती अगर ये आदी नहीं है तो हमारा आदी कहा है तुम्हारा आदी तो उसी जगा मेरा शिकार बन गया था जब पहली बार तुम सब गाड़ी से उतर कर इस अक्षय ऐसे जगड़ा कर रहे थे और वो गाड़ी की डिक्की चेक कर रहा था अक्षय मार इसको छोड़ना मत उसने हमारे आदी को मार डाला मैं इसे नहीं छोड़ूँगी सुबह के चार बच चुके हैं अब तुम लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते इतना कहकर वो छलावा वहाँ से गायब हो जाता है जन्म दिन की दिन ही अपने दोस्त को खोने का गम ने उन सब को तोड़ कर रख दिया था उस राद चलावे से उनकी जान तो बच गई थी लेकिन अपने दोस्त को खोने का गम जीवन भर उनके सीने पर बोज बन कर उन्हें सालता रहा